नहीं तो लाइक आप बाइक चलाते रहोगे और सडनली ये उड़ के गिर गया। तो लाइक जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, ये हो गया मेरा गोप्रो का ये पूरा 100% सही दिखने वाला सेटअप। नमस्ते दोस्तों and welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं GoPro Hero 8 का मोटो व्लॉग सेटअप किस तरीके से बनाया जाए, या फिर अगर आपको कोई और भी मोटो व्लॉग सेटअप बनाना है तो किस तरीके से किया जाए। वैसे जैसे आप लोगों ने अगर मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा तो आप लोगों को ये पता होगा कि मैंने ये एक्सोर का नया हेलमेट लिया था एंड अभी मैं इसके ऊपर अपना मोटो व्लॉग सेटअप करने वाला हूँ। तो पहला चीज़ तो ये है कि मैं अपना हेलमेट को बाहर निकालता हूँ। ओके, तो ये मेरा एक न्यू हेलमेट है, आप लोग जैसे यहाँ पे देख रहे हो, एंड मैं इसके ऊपर करने वाला हूँ मोटो व्लॉग सेटअप। इसके अंदर मैं लाइक यूज़ करने वाला हूँ अपना स्पीकर, फिर इसके अलावा मैं यहाँ पे गोप्रो का ये सेटअप लगाने वाला हूँ एंड और भी बहुत सारी चीज़ें मैं साथ में करने वाला हूँ। अच्छा, ये सेटअप करने से पहले कुछ चीज़ें आप लोगों के पास होना चाहिए, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑफकोर्स एक हेलमेट जिसमें आगे का ये पोर्शन क्लियर हो, आप इसमें इसके अंदर ईजिली यहाँ पर अपना गोप्रो का जो माउंट है वो ईजिली चिपका सको। दूसरा चीज़ है, आपको ऐसे कुछ एडिशनल लाइक माउंट होल्डर लगेंगे आपको। आप इस तरीके से आप देख सकते हो, थोड़ा सा कर्वी है तो ऐसा कर्वी वाला आपको लगेगा। एंड साथ में ही अगर आप ऑनलाइन परचेस करोगे तो आपको ये सब लाइक थ्री एम का ये टेप वाला चीज़ सब साथ में आ जाएगा। मैंने ये लिया था, जो अभी भी मेरे पास है, मैं आपको बता देता हूँ, ये जे जे सी का मैंने लिया था, link in the description. So आपको जब चाहिए तब आप ये इन चीज़ों को बाय कर सकते हो एंड फिर आप यूज़ कर सकते हो। एक्चुअली ये जे जे सी का काफ़ी अच्छा आता है, तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर मैं ये यूज़ करना चाहता हूँ, सो ये काफ़ी अच्छा है जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो। एंड इसको मैं अपने हेलमेट के, ये है मेरा हेलमेट, एंड इसको मैं हेलमेट के इसे आगे लगा दूंगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, जिससे क्या होगा ना कि मेरा ये एयर वेंट को भी कुछ तकलीफ नहीं होगा। यहाँ पे एयर वेंट भी बंद चालू हो सकता है एंड इजीली मेरा यहाँ पे ये व्लॉगिंग सेटअप भी आ जाएगा। तो इस तरीके से मुझे ये चीज़ करना है। एंड साथ में आपको लगेगा और कुछ चीज़ जिसको हम लोग बोलते हैं ये जे माउंट या जे हुक आप बोल दो। सो, आपके पास अगर ये होगा सो आप इसको बाद में इस तरीके से फिट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल कि मैं इसको आ, ओके इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से फिट कर दूंगा। ये हो गया मेरा जे का ये सेटअप बराबर। एंड ये लगेगा मेरे यहाँ पे, आप इसको इस तरीके से लगा सकते हो। सब चीज़ आर एन डी करना है, लगाने से पहले आपको ये चीज़ देख लेना है, क्योंकि देखो ये अगर मैंने इस तरीके से लगाया तो ये पूरा पीछे तक जाता है, लेकिन यहाँ से ये पूरा पीछे नहीं जाता। सो आपको थोड़ा सा ये चीज़ दे, देखना पड़ेगा। सो, मैं अभी इसको इस तरीके से ही लगाना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है। बट अगर मैं इसको यहाँ पे लगाता हूँ इस तरीके से, सो, आपको ये पता नहीं चलेगा कि आपका लाइक रिकॉर्डिंग चालू है कि नहीं चालू है, एंड आप ये चीज़ सही तरीके से समझ नहीं पाओगे। तो इसके लिए मुझे इसको थोड़ा ऊपर लगाना पड़ेगा, जो कि काफ़ी सही नहीं है। बट हम लोग लाइक एक्स्ट्रा माउंट लेके इसको कैमरा को थोड़ा ऊपर ले सकते हैं। सो, वो चीज़ बाद में देखते हैं कैसे करना है। अगर आप ये चीज़ स्टार्ट करने वाले हो बनाने के लिए, सो इसके पहले आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि आ, आपके पास ये फेविक्विक हो, क्योंकि फेविक्विक बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। जब आप ऐसा ये थ्री एम का टेप लगाओगे तो उसको स्टिकिंग करने में, उसको हेल्प करने में आपके पास लाइक ऐसे बहुत सारे प्लग्स रहेंगे। इवन अगर आपने गोप्रो लिया रहेगा तो गोप्रो का खुद का भी माउंट आता है। आ, मेरे पास हीरो एट का भी है। सो आप ट्राई कर सकते हो। आप में मैं मोस्टली ये चीज़ याद रखना कि ये पीछे से थोड़ा जो कर्व वाला है वही लगाना है। मैं बेसिक दो लगाने वाला हूँ, एक लगाने वाला हूँ एग्जैक्टली यहाँ पे ऊपर एंड एक लगाने वाला हूँ यहाँ पे दो। सो अभी से आप लोगों को लाइक और भी एडिशनल व्यूज़ देख मिलना चालू हो जाएगा। एंड लाइक जैसे है वैसे आप यूज़ कर सकते हो। लाइक uh, अभी चीज़ ये है कि मेरा पुराना वाला जो हेलमेट है इसके अंदर मैंने ये एडिशनल ज़्यादा यूज़ कर लिए थे पैच करने के लिए, ताकि ये गिर नहीं जाए। कभी कभी ऐसा होता है कि थ्री एम टैप लगा के आप तुरंत जाते हो एंड वो गिर जाता है कैमरा। सो आपको ये थोड़ा सा चीज़ ध्यान में देना पड़ेगा। एंड uh, आपका ये चीज़ सूखने के लिए आपको कम से कम लाइक पाँच से छः घंटे का टाइम देना है। सो ये सही तरीके से हो जाएगा, फिर आप ट्राई कर सकते हो। तो पहला चीज़ ये है कि मैं अपना ये माउंट का ये क्लिप है, या आप उसको बोल सकते हो, मैं इसके ऊपर पहले तो ये स्टिक कर देता हूँ अपना थ्री एम का टेप। एक बार ये इसके ऊपर इससे स्टिक हो जाएगा, फिर इसके बाद मैं अपने हेलमेट के ऊपर देखूंगा। हेलमेट को आपको क्लीन करके लेना है एंड फिर बाकी का चीज़ करना है। तो कुछ चीज़ें जो मुझे मिली थी मैं इसको कट करके ले लेता हूँ सीज़र से। और लाइक इसमें बहुत सारी ऐसी ब्लड वाली एक्सॉर की और ऐसी सब चीज़ें हैं, तो बाद में हम लोग यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए हम लोग क्या करते हैं कि ये हेलमेट है, हेलमेट को सही तरीके से यहाँ पे लगाना है। मैं इसका ये वाइज़र ओपन कर देता हूँ ताकि मुझे ये पकड़ने में इजी हो एंड फिर मैं ये पकड़ने के बाद इसको सही तरीके से यहाँ पे ग्रिप कर पाऊँ। तो ये चीज़ है। अब पहले हम लोग, जैसे मैंने बोला कि ये थ्री एम का टेप है वो निकालता हूँ। कभी कभी ये स्टिक्स ज़्यादा होते हैं, थोड़े से ज़्यादा स्टिकी रहते हैं, तो आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। एक काम करता हूँ कि मैं इसको निकाल देता हूँ। ये इस तरीके से पील ऑफ करोगे तो हो जाएगा, बहुत ईजी है। एंड फिर पील ऑफ करने के बाद आपको इसके ऊपर चिपकाना है। तो ये ऑलमोस्ट लाइक ये टू वे टेप के जैसा है। और मैं अभी इसको थोड़ा सा चिपका देता हूँ। चिपकाने के बाद थोड़ा सा आप ये चीज़ रखना कि थोड़ा सा इसको ज़्यादा प्रेशर दो ताकि ये सही तरीके से चिपक जाए, नहीं तो लाइक आप बाइक चलाते रहोगे और सडनली ये उड़ के गिर गया तो आपका कैमरा भी जाएगा एंड बहुत सारी आपका नुकसान हो जाएगा। और पीछे से अगर गाड़ी आने वाली है, अगर उसने उस पर गाड़ी का व्हील चढ़ा दिया तो गया। सो इसके लिए आपको ये चीज़ थोड़ा सा केयरफुली करना है। <laughs> तो इस तरीके से मैंने ये कर दिया है। अभी आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये थ्री एम का लाइक अ टेप यहाँ पे सही तरीके से चिपक गया है। कुछ चीज़ें और आप यहाँ पे कर सकते हो, लाइक थोड़ा सा यहाँ पर एक्स्ट्रा आप यूज़ कर दो अपना फेविक्विक, जैसे मैंने बोला, जो कि ज़्यादा ग्रिप देगा। बट फिलहाल के लिए मैं अभी इतना करता हूँ और अभी इस को निकालता हूँ। ये रेड वाला थोड़ा सा हमेशा चैलेंजिंग वाला पार्ट होता है। ओके, तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो मैंने ये चीज़ निकाल दिया है। एक्चुअली ये रेड वाला स्टिकी बहुत ज़्यादा होता है एंड उसको निकालने के लिए मैंने यूज़ किया सेफ्टी पिन। तो आप भी लाइक अपने हिसाब से जो चीज़ चाहिए वो यूज़ कर सकते हो। ऐसा नुकीला हो तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अभी अभी यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको लगाने से पहले इसको क्लीन कर देता हूँ हेलमेट को, एंड क्लीन हो जाएगा तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। एंड याद रखना कि एग्जैक्ट सेंटर में लगाना, क्योंकि अगर थोड़ा सा लेफ्ट या राइट हुआ तो आपका व्यू वैसे ही <laughs> जाएगा आगे के सारे वीडियोस में। तो ये चीज़ मैं आपको बोलता हूँ, थोड़ा सा संभल के एंड सही तरीके से लगाना एग्जैक्ट सेंटर का मार्जिन लेने के बाद। तो लाइक मैं यहाँ पर इसको एडजस्ट करता हूँ, तो मैं बस यहाँ पर इसको पकड़ के यहाँ पर जैसे लगाने के बाद मैं यहाँ पर दबा रहा हूँ। सो ये प्रेस हो जाएगा एक बार और फिर ये हो जाएगा। देखो कभी-कभी ऐसी नीचे चीज़ें छूट जाती है, उसको कैसे पैक करना है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि वो पैक करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, पहले यहाँ पर मैं ये इस तरीके से लगा रहा हूँ, ये एक बार बस चिपक जाए ऊपर का पोर्शन, फिर नीचे का पोर्शन हम लोग देख लेंगे कि कैसे करना है। But still wait. So like जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, ये पूरा पोर्शन में से अगर आप यहाँ पे देख रहे हो तो छोटा सा पोर्शन यहाँ पे बाकी है, उसको भी बाद में चिपकाते हैं हम लोग। जैसे आप लोग लाइक ये सोच रहे थे कि मेरे जैसा व्यू कैसे आता है, तो व्यू तभी आएगा जब आप इस तरीके से कुछ करोगे। आपको इसको थोड़ा प्रेस करना पड़ेगा, क्योंकि ये डायरेक्टली नहीं होता। प्रेस करने के बाद ये काफ़ी अच्छा होल्ड करता है, लेकिन अगर आपने इसको तुरंत छोड़ दिया तो फिर प्रॉब्लम ये हो जाएगा कि ये सही तरीके से नहीं आएगा। तो आपको ये थोड़ा चीज़ ध्यान देना पड़ेगा। सो, मैं इसको प्रेस करके रखता हूँ, फिर इसके बाद ये चीज़ हो जाएगा क्लियर। फिर थोड़ा सा एडिशनल चीज़ें हैं वो मैं बाद में इस पर सेटअप मार दूंगा, तो अपना ये चीज़ एकदम फिक्स हो जाएगा परमानेंट। दस मिनट के बाद जैसे आप लोग ये देख रहे हो, ये एकदम से चिपक गया है, ये निकल नहीं रहा है। मैं चाहिए तो इसको हेलमेट को पूरा यहाँ से उठा के देखता हूँ कि कितना ये चिपका है। दिख रहा है पूरा हेलमेट का ये वेट उठा लिया है इसने, एंड uh, मतलब ये काफ़ी अच्छे से चिपका। अभी भी इतना मजबूत नहीं है, बट स्टिल लाइक मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, ये ज़्यादा थोड़ा टाइम रहेगा तो और भी मज़ा आएगा। अच्छा, अभी मैं एक काम करता हूँ कि मैं अपना फेविक्विक तोड़ता हूँ एंड ज़्यादा अच्छा ग्रिप के लिए और ये पक्का एकदम मजबूत बनाने के लिए मैं यहाँ पे फेविक्विक ऐड कर दूंगा। फेविक्विक ऐड करने से ना वो चीज़ जल्दी से गिरेगा नहीं। फिर इसके बाद थोड़े से पैच है उसको ज्वाइन करना पड़ेगा। सो बेसिक आपने देखा रहेगा, ये है फेविक्विक एंड फेविक्विक को अभी मैं बस तोड़ के थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ ताकि ये एकदम पक्का एंड मजबूत जोड़ बन जाए।
एंड इसको सूखने के लिए छोड़ दो इस पैच को, थोड़ा सा ये सूख जाएगा, इसके बाद ये काफ़ी अच्छा एंड मजबूत हो जाएगा। आप चाहिए तो एडिशनल जगह पे जो बचा है वहाँ पर ऐसा ये थ्री एम का एडिशनल टैप लाइक सीज़र से काट के वहाँ पे चिपका सकते हो। बट मेरे हिसाब से ये चीज़ ये काम कर लेगा तो मुझे टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। सो लाइक अभी लगाने के बाद आप जैसे यहाँ पे देख रहे हो फेविक्विक डालने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गया है। एंड अभी बस चीज़ ये करना है कि मुझे यहाँ पे अपना ये जे हुक लेके ये जे हुक को फिट करना है। अब जे हुक आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। बेसिक मैं तो इसको इस तरीके से रखूँगा कि जब मैं चाहिए तब इसको निकाल लगाऊँ एंड जब नहीं चाहिए तब मैं इसको निकाल दूँगा। एंड जैसे लाइक आप लोग यहाँ पे देख रहे हो अभी मेरे पास ये है एमसील। तो अभी मैं ये करने वाला हूँ कि ये जो एरिया यहाँ पर पैच में थोड़ा सा बचा है उस पैच में मैं ये एमसील का थोड़ा सा मिक्स करके यहाँ पे लगा दूंगा, कॉर्नर फिलिंग कर दूंगा। सो जिससे ये चीज़ सही तरीके से फिलअप हो जाएगा एंड आपको ये हेलमेट दिख और दिखने में इतना <laughs> गंदा और नहीं भी दिखेगा, अच्छा दिखेगा एंड सब चीज़ ये सही लगेगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो ये हो गया पूरा चीज़। एंड एक चीज़ है कि अभी इसमें गोप्रो लगाना है, तो गोप्रो मेरा किधर है? आ ये रहा, थोड़ा सा ये नीचे हो गया है। तो लाइक जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो ये हो गया मेरा गोप्रो का ये पूरा 100% सही दिखने वाला सेटअप। एंड आप इसको जब भी लाइक हेलमेट चलाने के लिए मोटो व्लॉगिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। अब प्रॉब्लम इसमें कुछ चीज़ ये होने वाला है कि जब आप इसको रिकॉर्ड करने के लिए देखोगे सो ये सही तरीके से आपको दिखाई नहीं देगा गोप्रो में क्या चल रहा है। उसके लिए एक एडिशनल छोटा सा एक लाइक जे हुक के अंदर ही व्लॉग करने के लिए एक ऑप्शन आता है। तो मैं जिस चीज़ का बात कर रहा था वो है ये दो छोटे छोटे लाइक प्लग्स, आप इनको कनेक्ट कर सकते हो एंड फिर आप इनको आगे ऐसे माउंट करने के लिए लगा दोगे तो आपके पास यहाँ पे ऐसे एडिशनल हाइट का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ।
नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. आज इस वीडियो में हम लोग ट्राई करने वाले हैं GoPro Hero 8 का नया व्लॉगिंग सेटअप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। हम लोग ट्राई करने वाले हैं इसको लाइक अ नॉर्मल स्पीड पे और फिर इसके बाद हाई स्पीड पे एंड लाइक थोड़े से पोटहोल वाले रोड में। तो ये जस्ट मैंने रिसेंटली बनाया है, आप लोगों ने इसका हम लोग अभी चेक करने वाले हैं मेरा ऑडियो क्वालिटी, जो कि अगर हम लोग हाई स्पीड में भी बाइक चला रहे हैं सो किस तरीके से आएगा ऑडियो।
सो, अभी ये वॉइस आप लोग जो सुन रहे हो वो है मेरे वाइज़र ऊपर किया है, आप लोग देख रहे हो। Hello, it's very nice. And visor ऊपर करने के बाद अभी ये जो भी वॉइस है वो आ रहा है। I think so background noise कितना आ रहा है वो चेक करने के लिए मैंने ये चीज़ किया है। इवन वाइज़र जब आप क्लोज़ करोगे तो कितना चीज़ आता है, कितना नॉइस आता है, ये भी एक अलग चीज़ है तो समझने के लिए। एंड हाँ, लेक तो यार पूरा फुल हो गया है, जल्दी से ओवरफ्लो भी हो जाएगा। <laughs> सो, अगर आपका वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ do like it, नए हो तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको इसके अलावा और भी कुछ डाउट है so you can ask me any time. Thank you so much for watching. Stay safe, be safe and bye bye.